गुड मॉर्निंग। आपको समझ में आ रहा है सब? जितना डर हो रहा था वो भी है कि थोड़ा थोड़ा डर हट गया है। थोड़ा डर आपको था कि पता नहीं सब इंस्टीट्यूट यही बोल रहा है, सर यही बोल रहे हैं, देखते हैं पढ़ के। तो हम लोग स्टार्ट करते हैं पहले BASIC CALCULATION, ठीक है। तो BASIC CALCULATION का जो चैप्टर है, जो क्वेश्चंस एग्जाम में पूछे जा चुके हैं, उन क्वेश्चंस को देख रहे हैं। इसके बाद आप लोगों का मन होगा तो वीडियो ले लेना या यूट्यूब पे वीडियो मैं डाल दूंगा, वहाँ से क्वेश्चन ले लेना, ठीक है, पूरा रिकॉर्डिंग ले लेना। तो हम लोग देखते हैं पहला question, what by 176 44 by x. ऐसा जब भी रहेगा, हम लोग ये भी जानते हैं कि क्रॉस मल्टीप्लाई होता है, तो क्रॉस मल्टीप्लाई या अगर ये x है तो ये भी x होगा, तो x इंटू एक्स, देखो तो x बाई 176 और 44 बाई x और क्रॉस मल्टीप्लाई हुआ तो x इंटू एक्स और 176 इंटू 44। देखो कुछ लोग क्या करते हैं ना, इसको मल्टीप्लाई करके समय बर्बाद करने लगते हैं, टाइम ज़्यादा लग जाता है। और कुछ लोग यही देखते हैं कि 44 एक फैक्टर है ना, देखते हैं इसको किसी चीज़ से डिवाइड करके। जैसे ही हम लोग डिवाइड किए 176 हो, यानी फैक्टराइज कर रहे हैं, तो 4 से 4 चौका 16, 4 चौका 16, 4 इंटू फोर्टी फोर आ गया। और स्क्वायर का अर्थ होता है कि टर्म रिपीटेड होना चाहिए, दो दो बार होना चाहिए। जब दो बार, क्यों? क्योंकि सर x बराबर जो होगा ना, ऐसे होगा 4 इंटू दो बार 44 और दो बार 44 को एक बार 44 बाहर आएगा और 4 का एक बार 2 आएगा, 44 गुना 2 88। तो ये फर्स्ट का आंसर हो जाएगा, ठीक है। हम लोग देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, बताइए क्या है लिखा हुआ, root x by sixty four is equal to sixteen by root x, ऐसे लिख सकते हो। क्रॉस मल्टीप्लाई होगा। अच्छा पता है कि root x into root x, इसका अर्थ होता है रूट एक्स का स्क्वायर या सीधा एक्स, ठीक है। तो इससे x बराबर क्या हो जाएगा, तो 64 इंटू सिक्सटीन, समझ में आ रहा है, क्योंकि रूट यहाँ भी है और रूट यहाँ भी है, तो क्या हो जाएगा x बराबर 64 इंटू सिक्सटीन और सोलह चौका चौंसठ, सोलह छक छियानवे, छियानवे और छः यानी वन जीरो टू फोर। बोलो कोई प्रॉब्लम? यहाँ तो रूट रूट अपने आप हट गया। ये देख करके ही समझते कि क्या हमको 64 में क्या करना है, चौंसठ से ये 16 से मल्टीप्लाई करना है। अब 16 का पहाड़ा याद ही है, सीधा मल्टीप्लाई करके लिख दो, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। हाँ, यहाँ ब्रेक कहाँ करना है, यहाँ स्क्वायर रूट कहाँ है? यहाँ ऐसा कहाँ है कि स्क्वायर रूट है और दो के बदले एक टर्म, ये तो रूट हट ही गया। हमको जब वर्गमूल निकालना होता तो वर्गमूल में जैसे ऐसे रहेगा तो x इंटू एक्स, तो ये बाहर निकलता तो एक बार x, यानी अंदर में अगर दो बार दो रहता, अगर ये साइन रहता तो ना बाहर में एक बार, ठीक है, तो ये तो डायरेक्ट हो गया। समझ में आ रहा है? चले अगला क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर थ्री पढ़िए। इसका अर्थ है x का power one by four by eight forty eight by x का power three by four. Cross multiply अगर करें तो x का power one by four plus three by four बराबर एट इंटू फोर्टी एट होगा ना। तो x का पावर तीन और एक चार बट्टा चार, और ये आठ अट्ठे चौंसठ, आठ चौका बत्तीस, छः अड़तीस, तो चार बट्टा चार तो कट गया। यानी स्क्वायर रूट नहीं है कि हम लोग फैक्टर फॉर्म में निकालें, सीधा देखकर क्या लग रहा है x का वैल्यू क्या होगा, थ्री एटी फोर। कोई प्रॉब्लम? x का वैल्यू थ्री एटी फोर। अच्छा जिनको आ, हाँ देखो, अगर a का पावर x है और a का पावर y है तो इसका अर्थ होता है a का पावर x प्लस y, ठीक है। अगर ऐसे ही रहता है a का पावर x, a का पावर y, a का पावर z, तो पता है क्या लिख सकते हो, a का power x plus y plus z। और a का पावर x अगर डिवाइड है ना तो क्या लिख सकते हो, a का पावर x माइनस y। और a का पावर x दो दो बार अगर डिवाइड है, डिवाइडेड बाई a का पावर y डिवाइड, हम लोग को देखना क्या है, क्या बेस सेम है, और बेस सेम है तो एक ही बेस बनाएंगे। अगर मल्टीप्लाई का साइन होता तो ऐड में जाता, जैसे ये केवल x होगा, ये डिवाइड है मतलब ये माइनस होगा, डिवाइड है मतलब ये माइनस होगा। क्लियर है?
हाँ हाँ, इसलिए बहुत हड़बड़ाने की आवश्यकता नहीं है, वीडियो डाल दूंगा मैं, ठीक है। तो आगे देखें अगला क्वेश्चन फाइव क्या है जी, x का power seven by three by forty five is equal to x का power one by three by five. अब देखो हम लोग क्या कर सकते हैं, इसको नीचे यहाँ ला सकते हैं, जगह चेंज कर सकते हैं, x वाले को एक तरफ, तो ऐसे लिख दे क्या, x का पावर सेवन बाई थ्री और x का पावर वन बाई थ्री, ये पैंतालीस यहाँ आ जाएगा, पैंतालीस फोर्टी फाइव बाई फाइव। अब देखो ये डिवाइड है, अभी मैंने क्या बताया कि अगर डिवाइड है तो पावर सब्सट्रैक्ट होगा, तो ऐसे लिख दे क्या, x का power seven by three minus one by three बराबर नाइन, पाँच से कितने बार में कट जाएगा, और x का पावर सात में से घट गया छः बटा दो बराबर नौ, सात में से कट, अच्छा नीचे तीन है तो तीन से कितने बार में कटेगा, दो बार में, तो ऐसे लिख दे एक्स स्क्वायर बराबर नौ, तो एक्स बराबर थ्री। वीडियो रहेगा ही, देख उतार लेना। क्वेश्चन नंबर सिक्स फाइव, देखो वाट का पावर यानी एक्स का पावर यहाँ पे क्या है बताइए, थ्री बाई फोर और इनटू एक्स का पावर वन बाई फोर बराबर नाइन इंटू थर्टी टू, तीन बटा चार एक बटा चार, तो एक्स का पावर चार बटा चार बराबर नौ दूना अठारह, नौ तीन सत्ताईस और एक अट्ठाईस। बताओ चार और चार, तो एक्स बराबर क्या होगा, टू एटी एट। सिक्स। फिर देखो यानी ये सब बेस पावर वाला क्वेश्चन है, है ना। तो क्या है यहाँ पे बेस, ये नाइन है, ये एटी वन है, ये सत्ताईस है, ये तीन है। अब बता नौ का वर्गमूल है तो इसको लिख दे क्या, तीन का पावर तीन।
और इक्यासी का वर्गमूल ऐसे होगा नौ का पावर पाँच डिवाइडेड बाई सत्ताईस का पावर दो बराबर तीन का पावर एक्स। केवल जवाब देते जाना है, समझ में आ रहा है नहीं आ रहा है उसको अच्छे से जवाब देंगे, ठीक है। अब यहाँ देखें नाइन को क्या लिख सकते हो, तीन का स्क्वायर। अब सबको बेस तीन बनाएँगे, क्या बनाएँगे, तीन। देखेंगे तीन का कौन सा पावर है, ठीक है, और दोनों साइड में अगर बेस सेम हो जाएगा तो बेस कैंसिल हो जाता है। तो बताओ ये क्या होगा, थ्री का पावर थ्री, नौ को क्या लिख दे, तीन का पावर दो इंटू फाइव डिवाइडेड बाई सत्ताईस को क्या लिख दे, तीन का पावर तीन गुना दो बराबर तीन का पावर एक्स। लिख सकते हैं। सब बेस तीन हो गया। यहाँ पे बताओ पावर कितना, यहाँ पे दो गुना पाँच है, यहाँ पे छः, तो ऐसे लिख दे तीन का पावर, अब एक बेस बनाए तीन, यहाँ पे three plus ten minus six बराबर थ्री का पावर एक्स। बताओ बेस कैंसिल हो जाएगा, तो बेस कैंसिल हो गया तो दस तीन तेरह में से छः घट गया, सात बराबर एक्स। यानी एक्स का वैल्यू अगर पूछा क्या होगा तो एक्स का वैल्यू सेवन हुआ। क्लियर? नेक्स्ट, अब यहाँ पे क्या लग रहा है, फिर सब बेस को सेम बनाएँगे, आठ है दो है, है ना, तो बताओ इस सबको दो में बदल लें कि आठ में बदल लें, दोनों कर सकते हो। केवल आ, इसको ऐसे लिख सकते हो क्या, देखो तो आठ का पावर सात और दो का पावर तीन गुना छः लिख दे क्या, सॉरी तीन गुना दो, तीन गुना दो का पावर डिवाइडेड बाई आठ का पावर दो दशमलव चार है बराबर आठ का पावर एक्स है। अब देखो इसको ऐसे घेर दे क्या, तो ये भी आठ हो गया, दो का पावर तीन, यानी ये आठ का पावर सात, आठ का पावर दो डिवाइडेड बाई आठ का पावर दो दशमलव चार बराबर आठ का पावर एक्स कर सकते हैं। अब लिख दें आठ का power seven plus two minus two point four is equal to आठ का पावर एक्स। बताओ बेस कैंसिल, तो सात दो नौ में से नाइन में से टू पॉइंट फोर लेस कर लो इज इक्वल टू एक्स, यानी सिक्स पॉइंट सिक्स। अरे नौ में से दो दशमलव चार घटाओगे ऐसे ही ना आएगा, दस, दस में से चार छः, आठ से दो छः।
सेवन के बाद एट, यहाँ तो कोई बेस लग नहीं रहा है। देखो ना ये बारह है और ये छः है, वो चार सौ बत्तीस है, तो ऐसे लिख दे क्या, बारह गुना बारह, बारह का पावर तीन है तो तीन बार बारह गुना छः का पावर चार है, छः कितनी बार, चार बार, और डिवाइडेड बाई चार सौ बत्तीस, बारह से काट दें, बारह तिया छत्तीस, छः, सात पे दो, बारह छक बहत्तर, ये छत्तीस से छत्तीस कट जाएगा, तो एक सौ चौवालीस गुना छत्तीस कितना आया, जल्दी बताओ, फाइव जीरो या फाइव वन? अरे अगल बगल से भी देख के बना सकते हो। देखो अब किसी का आ गया फाइव वन एट फोर, अगर हम बोल दें कि फाइव टू एट फोर तो किस, किसी ना किसी का आ जाएगा कि सर आ गया। हाँ अच्छा, तो ये लोग कैलकुलेटर से बना के बोला तब भी गलत। Five one eight four option. चलिए अगला पढ़िए, टू वन नाइन सेवन क्यूब, याद होगा बीस तक रटवाया था, तेरह। वैसे भी लास्ट में मैंने ऐसे भी बताया था ये लास्ट है थ्री, तीन वाला यही है, याद है। अगला क्वेश्चन बताइए, पच्चीस सौ का वर्गमूल पचास और नौ सौ इकसठ का वर्गमूल इकतीस बराबर एक्स स्क्वायर कर दे क्या, ये eighty one is equal to x square, तो एक्स बराबर नाइन हो जाएगा, नौ का स्क्वायर इक्यासी। देखो ना इधर जो स्क्वायर है इधर रूट हो जाएगा, तो कितने इक्यासी का वर्गमूल नौ। या तो फोटो लेते जाओ और डिटेल्स में अपना घर पे एक बार वीडियो बना लेना, अपना वीडियो खोल लेना, फिर उसको अपने से नोट करते जाओगे, ठीक है। चलें अगला क्वेश्चन इलेवन पढ़िए।
ये तो लग रहा है कि बेस में इसको सात बनाया जा सकता है, नहीं, क्योंकि या तो उनचास है तो सात का पावर दो है और तीन सौ तैंतालीस है तो सात का पावर तीन है, तो बेस सेम बन गया तो भी को तो क्वेश्चन इजी हो जाता है। तो बता ये तो सात का पावर दो है, अच्छा उनचास को भी ऐसे लिख दे क्या, सात का पावर दो का पावर दो इज इक्वल टू सात का पावर इंटू सात का पावर, तो ये सात का पावर ये दो जोड़ चार और सात का power x plus three, base cancel, छः बराबर एक्स प्लस थ्री, तो प्लस तीन इधर आएगा तो माइनस तीन, तो छः माइनस तीन बराबर एक्स, एक्स क्या हो गया थ्री, कोई प्रॉब्लम नहीं। बारह नंबर, अब तो सब जगह बेस पाँच बन सकता है, हम लोग अच्छे से देखें तो कह रहा है what will be the value of P, तो सब जगह बेस को पाँच कर सकते हैं। ये रूट जो लगा है ना, तो रूट का अर्थ होता है पावर आधा इंटू सात डिवाइडेड बाई पाँच का पावर हाफ इंटू फाइव बराबर फाइव का पावर एक्स। अब बताओ फाइव का power seven by two minus five by two is equal to five का पावर एक्स, सात में से पाँच घट गया तो पाँच का पावर दो बटा दो, एक ही बार एक लिख दें, बराबर पाँच का पावर एक्स, तो एक्स बराबर कितना। हर टाइप का कैलकुलेशंस देखते जाओगे और ये सारे क्वेश्चंस एग्जाम में पूछे गए हैं, किसी न किसी एग्जाम में सारा क्वेश्चन आया हुआ है, ठीक है। वैसे भी हम लोगों को चैप्टर्स में बढ़ने के लिए कैलकुलेशन में कमांड होना चाहिए, तो जब कैलकुलेशन सही होगा तो हम दौड़ लगा पाएंगे, ठीक है। चले हाँ, तो टू बाई टू, एक स्टेप और लिख दें क्या? चलो लिख दे रहे हैं, काट भी दें क्या? अगला क्वेश्चन पढ़िए।
लार्जेस्ट पूछ रहा है, कौन कौन सा नंबर है? रूट टू है, क्यूब रूट थ्री है, फोर्थ रूट फाइव है, सिक्स रूट सिक्स है। कह रहा है इसमें सबसे बड़ा कौन? ऑप्शन ए। कैसे जी, बड़ा गजब तुम्हारा स्पीड है। हाँ, तो अंडर रूट सब कहाँ है? पहली बात कि बड़ा छोटा नहीं होता, बड़ा बड़ा ही रहता है, छोटा छोटा ही रहता है, पहली बात। दूसरी बात, सब रूट में कहाँ है? इसका पावर एक बटा दो है, इसका पावर एक बटा तीन है, इसका पावर एक बटा चार है और इसका पावर एक बटा छः है। पावर सेम कहाँ है? तो दो तीन चार छः, बोलिए एक बटा दो, एक बटा तीन, एक बटा चार, एक बटा छः, बताइए। सब इधर उधर देख रहा है। पावर सेम कर दे क्या? पावर सेम कैसे होगा? तो दो तीन चार छः के एलसीएम से मल्टीप्लाई करो। अब बताओ तो दो का पावर, इसका तो सबको मल्टीप्लाई कर रहा है, यानी इसको भी बारह से, इसको भी बारह से, इसको भी बारह से, तब ये क्या हो जाएगा? दो का पावर, ये क्या हो जाएगा? तीन का पावर, ये क्या होगा? पांच का पावर, और ये क्या होगा? छः का पावर। बताओ दो का पावर छः कितना? दो दूनी चार दूना आठ दूना सोलह दूना बत्तीस दूना चौसठ। तीन का पावर चार, तीन तिहाई नौ तिया सत्ताईस तिहा इक्यासी, पाँच का पावर तीन, छः का पावर दो। खुद से देखो सबसे बड़ा कौन, सबसे छोटा अगर पूछता कौन? इसमें तीन तरह से क्वेश्चन आता है, चार तरह से। सबसे बड़ा कौन, सबसे छोटा कौन, बढ़ते क्रम में सजाएं यानी असेंडिंग ऑर्डर में सजाएं, डिसेंडिंग ऑर्डर में सजाएं। क्लियर? तो देखो तो सबसे बड़ा लार्जेस्ट कौन, तो 125 किसको ब्रेक किए थे? फोर्थ रूट ऑफ फाइव, ठीक है। अगर कहता है स्मॉलेस्ट बताओ, पूछ नहीं रहा है यहाँ, लेकिन हम लोग एक साथ में सब देख ले रहे हैं कि आगे से नहीं देखना पड़े। तो सिक्स रूट ऑफ सिक्स। अगर कहता कि असेंडिंग ऑर्डर में सजाएँ, असेंडिंग मतलब जानते हो, बढ़ते क्रम, बढ़ते क्रम में, तो पहले सबसे छोटा, तो सबसे छोटा कौन है? ऐसे देंगे, इधर बढ़ा, जिधर बड़ा रहता है उधर ऐसे साइन, आई पॉइंटेड वाला छोटा होता है, इससे बड़ा कौन? चौंसठ वाला, यानी रूट टू। उससे बड़ा कौन? इक्यासी वाला, क्यूब रूट ऑफ थ्री। उससे बड़ा कौन? Fourth root of five. ऐसे ही अगर डिसेंडिंग ऑर्डर बनाएँगे वैसे ही डिसेंडिंग ऑर्डर, यानी अगर क्वेश्चन कह रहा है घटते क्रम में बताएँ, एग्जाम सब में कई बार ये क्वेश्चन आया है घटते क्रम में, तो सबसे बड़ा वाला पहले, फोर्थ रूट ऑफ फाइव, ये बड़ा है तो बड़ा है तो इधर साइन ऐसे लगाना, ठीक है, क्यूब रूट थ्री, उसके बाद स्क्वायर रूट टू, उसके बाद सिक्स रूट सिक्स। या तो ये पूछता है, ये चार क्वेश्चन बनता है इससे, एक दो तीन और ये चार, इस चार में से कोई भी एक आपसे पूछेगा, ठीक है। फिर से देखें, पावर को ये रूट टू था, पावर एक बटा दो किया, इसको पावर एक बटा तीन किया, इसको पावर एक बटा चार और इसको एक बटा, अब यहाँ के बाद दो तीन चार छः, इसका एलसीएम बारह, सभी को बारह से मल्टीप्लाई, ठीक है। तो दो से कितने बार में, छः बार में, तीन से, चार से, क्लियर। तो ये आ गया चौंसठ, इक्यासी, एक सौ पच्चीस और छत्तीस। कोई प्रॉब्लम नहीं, चले आ-, आगे बढ़े।
बताइए। देखो x का पावर अगर माइनस वन है ना तो नीचे आएगा तो वन बाई एक्स का पावर प्लस वन या केवल वन हो जाएगा, सॉरी x हो जाएगा। और x का पावर अगर प्लस वन है दूसरे साइड जाता है तो पावर नीचे माइनस में होता है, ये ध्यान में रखेंगे, ठीक है। या वन बाई एक्स का पावर माइनस वन अगर ये है तो बराबर केवल x। यहाँ पर एक चीज और देखें, a बटा b का पावर अगर माइनस एक्स है तो ये पलट जाएगा, b by ए का पावर प्लस एक्स हो, इसको भी ध्यान में रखेंगे। तो जहाँ पे जिस चीज़ की आवश्यकता होती है वो सारा चीज़ हम आपको लिख भी दे रहे हैं, ठीक है। और ऑडियो वीडियो दोनों अवेलेबल है। तो वहाँ क्यों देख रही है तुम, यहाँ देखो ना, इससे बड़ा स्क्रीन है यहाँ ना, क्या जी। तो चलो चौदह नंबर, चार का पावर चार एक्स प्लस वन है यहाँ पे, बराबर एक बटा चार का पावर तीन लिख सकते हो, चार चौका सोलह चौका चौंसठ, और इसको चार का पावर माइनस थ्री लिख सकते हो, नीचे है तो ऊपर जाएगा तो यानी चार का पावर चार एक्स प्लस वन बराबर चार का पावर माइनस थ्री हो जाएगा, हाँ या ना। अब बेस कैंसिल, तो चार एक्स प्लस वन बराबर माइनस तीन, प्लस वन उधर जाएगा तो क्या होगा, तो फोर एक्स बराबर माइनस थ्री माइनस वन, तो फोर एक्स बराबर माइनस फोर, तो एक्स बराबर माइनस वन। अगर ऑप्शन है तो टिक लगाओ, नहीं है तो छोड़ दो, नहीं है ना, एक ही बात है, कर सकते हो भाई, यहाँ वन कर लेते हो गया, ये भी चार का पावर तीन, ठीक है, उतना ही आएगा। ये इसका कहना है कि सर क्रॉस मल्टीप्लाई करने का हमारा अच्छा आदत है।
हाँ बात वही हुआ कि सर क्रॉस मल्टीप्लाई तो हम कर लेते हैं, तो चौंसठ को ऐसे लाएंगे तो फोर का पावर थ्री होगा बराबर वन, और फोर का power four x plus one plus three और बराबर वन तब नहीं लिखेंगे, फोर का पावर जीरो लिखना होगा, क्योंकि किसी भी चीज़ का पावर जीरो वन होता है और हमको बेस फोर बनाना है और यहाँ पे वन है। अब क्या लिख सकते थे, चार का power four x plus four बराबर चार का power zero, base cancel, four x plus four बराबर जीरो, तो चार एक्स बराबर माइनस चार और एक्स बराबर माइनस वन। आंसर तब भी वही आ गया। क्लियर है? आगे बढ़े। देखिए अगर क्वेश्चन में ऐसे है कि ट्वेल्व प्लस, ध्यान देना, ट्वेल्व प्लस ऐसे ही ट्वेल्व प्लस ऐसे करके एक्स, और कहे क्वेश्चन क्या, एक्स बताओ, तो हम लोग शॉर्ट में यही देखें, ये दो लगातार संख्या का प्रोडक्ट होगा, बड़ा वाला का साइन प्लस होगा और छोटे वाले का साइन माइनस होगा, इसका दो वैल्यू होगा। यानी अगर कहीं पे ट्वेंटी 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 ऐसे लिखा हुआ है तो बताओ इसका वैल्यू क्या होगा, दो लगातार टर्म, तो बड़ा वाला का साइन प्लस और छोटे वाले का साइन माइनस, तो इसका दो दो वैल्यू होगा। आंसर ये भी हो सकता है, आंसर ये भी हो सकता है। यहाँ पे सिक्स है, है ना, सिक्स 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 ऐसे क्वेश्चन है, तो बताओ क्या करेंगे, थ्री इंटू टू, तीन का साइन प्लस और टू का साइन, मतलब दोनों में कोई भी होगा उसमें टिक लगा देंगे, दोनों का दोनों में टिक लगाएंगे, तो यहाँ तो केवल तीन है।
थोड़ा और बताएं, लो एक और नंबर ले लेते हैं, छप्पन, fifty six, fifty six, fifty six. ये टाइप से बताया था, अगर और डिटेल चाहिए तो जिनका छूटा होगा फिर से हम बता देंगे। तो दो लगातार का प्रोडक्ट एट इंटू सेवन या सेवन इंटू एट। तो इतना बड़ा क्वेश्चन का आंसर देखने के साथ बता सकते हो कि आंसर प्लस एट होगा या आंसर माइनस सेवन होगा। बड़ा वाला का साइन प्लस और छोटा वाला का माइनस। इस पर और भी प्रैक्टिस करना होगा तो और भी करा देंगे, ठीक है। अभी तो हम लोग असाइनमेंट का क्वेश्चन देख रहे हैं। अब इसमें बताइए सबसे बड़ा कौन, यहाँ भी पूछ सकता है बढ़ते क्रम में सजाएं या घटते क्रम में सजाएं। बना लो, गुड, जल्दी बनाओ सब। बनाना तो है ही, बगल अगल से भी देख के बनाओ, लेकिन बना लो, क्योंकि जो जीता वही सिकंदर, आज जो हारा वो आज सुबह सुबह नाम ले रही है। दोपहर हो गया, खा के आई है ना तुम लोग? हाँ, खा के आई तब तो खाना मिलेगा, नहीं खा के आई रहती तो आज खाना भी नहीं मिलता। नाम ले ली ना सुबह सुबह। आज जीके का क्लास किए थे, ज्यादा दूर हो गया। एलसीएम निकाल ली है, ठीक, एलसीएम निकालेगी तो और बड़ा आएगा, तब तो और नहीं निकलेगा। कैसे बाबू, बड़ा जल्दी तुम समझ गया, बड़ा जल्दी बता दिया। हम्म? एगो वहां भी है, दो का पावर साठ। हाँ, क्वेश्चन क्या है? दो का पावर, तीन का पावर, चार का पावर, पांच का पावर, ऐसे लिख दे क्या इसको? सबका कॉमन नंबर क्या है? साठ, अड़तालीस। किस पहाड़ा में सब आता है? तो इसको ऐसे लिख दे कि दो का पावर पांच गुना बारह।
तीन का पावर चार गुना बारह, चार का पावर तीन गुना बारह और पाँच का पावर दो गुना बारह। लिख सकते हो कि नहीं लिख सकते हो? और सब में से बारह बाहर भी कर सकते हो। तो ऐसे दो का पावर पाँच, तीन का पावर चार, चार का पावर तीन, पाँच का पावर दो और बारह को पावर कॉमन ले लिया। अब बताओ तो पहला वाला क्या हो जाएगा? दो का पावर पाँच बत्तीस, तीन का पावर चार इक्यासी, चार का पावर तीन चौंसठ, पाँच का पावर दो। और सबका पावर तो बारह है ही, तो सबसे बड़ा कौन? वही भाग ही तो दिए हैं, तो वही अब बारह कॉमन होके हट गया। सबको बारह ही से भाग दिए, देखो ना, बारह पचे साठ, बारह चौका अड़तालीस, बारह तिया छत्तीस, बारह दूना चौबीस, बारह हट गया सब में से। समझ में आया? तो कौन सबसे बड़ा होगा? एटी वन। एटी वन मतलब तीन का पावर सेवनटीन। पढ़िए। अच्छा, ये फॉर्मूला कि A square minus B square क्या होता है जी? ए प्लस बी इंटू, तो क्या इस क्वेश्चन में लग रहा है कि यही फॉर्मूला है ऊपर में? तो एक बार point one plus point zero one और एक बार point one minus point zero one are divided by point zero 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 one. लिख सकते हो कि नहीं? अब इसको जोड़ लो, जिनको जोड़ने नहीं आया मैं बता दूं, पॉइंट के नीचे पॉइंट होता है, तो ये एक, ये एक, ये पॉइंट, मतलब इसको लिख सकते हो पॉइंट वन वन और पॉइंट ये प्लस था, पॉइंट वन में से पॉइंट जीरो वन को घटा रहे हो, दस में से एक नौ, जीरो पॉइंट।
सही है ना जी, पॉइंट जीरो नाइन। चलिए डिवाइडेड बाय पॉइंट एक दो तीन जीरो वन और प्लस वन है, एक ग्यारह नंबर निन्यानवे, पॉइंट के बाद दो और दो चार अंक हो जाएगा, पॉइंट एक दो तीन वन, दो नहीं है एक है, तो पहले ना बोलना चाहिए। अब बता इससे क्या ये नौ कितने बार में कटेगा? हम्म, देखो ना पॉइंट पॉइंट कैंसिल ना, प्लस वन है तो इसको क्या लिख सकते हो, नाइन्टी नाइन प्लस वन कितना, समझ में आया? कि एग्जाम में ऐसे एक बार और बता दें, A square minus B square, तो एक बार ए प्लस बी एक बार, तो ये क्या है, ये क्या है, अब A plus B A minus B divided by जो है वो लिख दिया प्लस वन। अगर दोनों को ऐड किया ये दोनों को तो पॉइंट वन वन आया है ना, इन दोनों को ऐड किया तो ये आया, आ इनको सब्सट्रैक्ट किया तो ये आया, अब दोनों को गुना किया तो ये, और नीचे तो ये है ही, दशमलव के बाद एक दो तीन चार अंक है, यहाँ भी चार अंक है तो ये हट गया। आप मैंने बताया था आगे में जीरो का कोई वैल्यू नहीं होता, तो ये 99 और ये 1, तो 99 और 100, यानी किसमें टिक लगाएंगे, डी में। क्लियर? तो आज के क्लास को हम लोग रोकते हैं या एक दो क्वेश्चन और देख लेते हैं क्या, एक दो और देख लें। कल BASIC CALCULATION का आपका टेस्ट होगा, सिंपल देंगे, जोड़ घटाव गुना भाग टाइप का, एकदम आसान आसान वाला, ठीक है। तो अगला है 18, बताइए क्या है। सबसे पहले नीचे में x है क्या रूट में, पढ़ते जाओ, x का पावर कितना है, इंटू पहले तो वन बाई फाइव रूट वाला, रूट फाइव है ना, और माइनस ये एक और पावर है कितना, पढ़ो, माइनस फाइव बाई एक और पावर है कितना, अब बताओ क्या करें, दो बार पाँच काट दें क्या, माइनस माइनस तीन और तीन, तो x का पावर कितना आ गया, या सीधा x लिख दो। तो देखने के लिए लग रहा था कि।